हेलो प्यारे बच्चो मेरे चिरल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है बच्चो इस वीडियो में हम कक्चा पांच वी का MP बोर्ड का गणित है जिसका चेप्टर 7 है क्या तुम्हें पेटर्न दिखा इसके किसार आंसर हम इस वीडियो में सोल्व करेंगे तो बच्चो ये वीडियो का सेकिंड पार्ट है फर्स्ट पार्ट मैंने बना दिया है उसे आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं तो बच्चो ये वाली वीडियो जो है ना हम लोग पेज नंबर एक सो तीन से शुरू करते हैं तो यहां तक मैंने बता दिया था, अब हम इसमें यहां से शुरू करेंगे ये वीडियो, जादूई बर्ग, याद है हमने जादूई तिकोन बनाए थे, आओ अब कुछ जादूई बर्ग बनाए, ठीक है क्या बनाना है, बर्ग ये इस तरह के, इस बर्ग को 46 से 54 तक की संक् उससे बनना है, नियम हर पंक्ती का जोड कितना होना चाहिए, देड़ सो, यानि कि इदा से भी इसका जोड देड़ सो आना चाहिए, तो चलिए बच्चो इसे हम किस तरह से सोल्व करेंगे, तो देखी बच्चो अब हम इस बर्ग को कैसे सोल्व करेंगे, कि बच्चो ये तो को आज गई और धो ऑंग सh तालिस इन दोनों को जोडा ना आए-था-थास-पारइस को जोड्स इंगे और उसका भाग clip फिर हम डेर सों में से उसे घटा देंगी ठीक है जेर सों में से अम से घटा देंगी देखक इसतरे से आम इसे करें आए-थास-पारी 47 ओने आ लिखते हैं 52 इनको जोडते हैं तो 7 और 2 9 और 4 और 5 9 अब ये 1.500 में से इसको घटा दो 1.500 और इसमें से ये घटा है ठीक है इदर लिख दी है हमने तो 10 में से 9 इदर 10 मान लो इदर बचे 14 इदर बचे 10 10 में से 9 गए तो 1 बचा और 14 में से 9 गए तो कितने बचेंगे 5 तो ये जो 51 आ रहा है वो हम इदर लिख देंगे इसी तरह से इन दोनों को जोड़ेंगे ये वाले को इन दोनों को जोड़ेंगे हम और फिर हम उसमें 1.500 में से उसे घटा देंगे ठीक है बच्चो अब देखो बच्चो अब हम क्या करेंगे 46 और 151 को जोड़ लेंगे और फिर 105 में से उसे घटा देंगे तो ये आंसर आ जाएगा तो देखो इदर जोड़ते हैं हम 46 और 51 कितने हो गए चे और एक साथ 4 और पांच 9 कितने हो गए 97 अब एक सो पांच में से 97 घटाएंगे तो हमारे आएगा 53 एक बाद घटा दीजिए देखिए ये हो गए 10 ये हो गए 14 दस में साथ गए तो तीन बचे चवदा में इसे नो गए तो पांच बचे इस तादे से आप कर लीजिएगा मैंने आपको एक बार बता दी है एसी बच्चो त्रेपा नो उननचास को हम जोड़ देंगे और 105 में से हम घटा देंगे तो हमारा आंसर आजाएगा 48 ठीक है अब इसी तरह से 49 और 47 को हम जोड़ देंगे और और 150 में से घटा देंगे तो हमारा आंसर आजाएगा 54 अब देख बच्चो 46 इदर दिया है और 54 इदर दिया है इन दोनों को जोड़ेंगे और फिर हम देड़ सो में से घटा देंगे जिसे हमने पेले घटा हैं इस तरह से इसका आंसर आजाएगा पचास ठीके बच्चो इस तरह से हमारी ये जादू ही बर्ग बन गया अब नीचे दिया गया है एक और बर्ग इस बर्ग को 21 से 29 तक की संख्याओं से भरो याने कि इसमें 21 से 29 तक की संख्याओं आने चाहिए 21 से कम भी नहीं आने चाहिए और 29 से जादा भी नहीं आने चाहिए हर पंक्टी का जोड 75 है यानि कि ऐसे में ऐसे में दिये गए हैं देखो यह बच्चो ऐसे में बनना है हमको तो यह कितना दिया गया है 75 है तो यहां कितना दिया है बच्चो 25 दिया गया है अब आसपास तो यहां पर कोई संक्या दी नहीं गई है हम इसे कैसे करेंगे यहां प जैसे कि हम 26 और 25 को जोड़ देते हैं, 6 और 5 ग्यारा, हांसे लाई 1, 2 और 2, 4 और 1, 5 याने कि 51, ठीक है? अब हमारे 51 आ गए, अब हम 75 में से 51 को घटा देंगे, तो 5 में से 1 गया, तो कितने बचे बच्चो? 4, और 7 में से 5 गया, तो 2 बचे, यहाँ आ जाएगा हमारा 24, ठीक है? तो यह वाली लाइन तो हमारी कंप्लीट हो गई, अब देखी बच्चो, अब इस तरह से हम यह वाली लाइन कंप्लीट करेंगे, तो यहाँ पर हम 22 ले लेते हैं, यह भी हम मन से लेंगे, ठीक है, हमने यहाँ पर 22 ले लिया, चलो जोडते हैं और उसको हम 75 में से घटा देंगे तो 4 और 2 6 और 2 2 4 अब इनको घटा देते हैं ठीके तो 5 में से 6 नहीं जाएगा ये इससे उधाल लेगा इधर हो गए 15 और इधर बचे 6 तो 15 में से 6 गए तो कितने बचेंगे यहां बचेंगे बच्चो 9 और 6 में से 4 गए तो कितने बचे 2 यानि कि इधर कितना जाएगा हमारा 29 ठीके अब देखिए बच्चो अब इस तरह से हम ऐसे में कर देते हैं इसको ऐसे में करते हैं 25 इस तरह से 25 और 25 को जोड देते हैं और 35 में से घटा देते हैं तो 5 और 2 कितने होगा है 7 और 2 2 कितने होगा है 4 तो इधर कितने होगा है 7 मतलब जो 5 में से 7 नहीं जाएंगे तो 5 जोए 7 से एक उदार लेगा तो इधर हो जाएंगे 15 और इधर बचेंगे 6 तो बंदा में से 7 गया तो कितने बचे 8 और 6 में 4 गया तो दो बचे इधर आगाए बच्चो 28 अब 26 और 28 को जोड़ेंगे ठीक है और फिर हम 75 में से उसको घटा देंगे तो पिचत्तर तो लिखा जाने हम चलो इधर लिख ले दें 75 ज़र खराब हो गया है पेच तो 26 अटाइस को जोड़के 75 में से घटा देंगे तो बच्चो हमारा आजाएगा 21 ठीक है इसी तरह से 26 और 22 को जोड़कर हम पिचत्तर में से घटा देंगे तो इधर आजाएगा 27 ठ प्यार हो गया है अब देखिए बच्चो यहां दिया है जादूई सटकोन अंको के पेटन को सटकोन में देखो ठीक है यह सटकोन दिया गया है हर बुजा पर दो गोले हैं यह दो गोले हैं आप देख सकते हैं हर बुजा पर सटकोन यह बच्चो छे कोन एक दो तीन चार प छे कौन याने की सट कौन ठीक है इसकी हर बुजा पर यह जो बुजाएं हैं आप देख सकते हैं बुजा पर दो गोले हैं और एक चोकोर है ठीक है चोकोर याने की चार कुड़ा डिब्बा तुमें हर खाने में जो संख्या मिलेगी जो उसके साथ वाले गोले में लिखी संख्याओं को गुणा करने पर आएगी याने की गोले में जो संख्या हैं इनका अगर हम गुणा करेंगे तो ये संख्या आजाएगी ठीक है जैसे 14 सत्य 98 साथ में 10 का गुणा करेंगे तो 70 10 में 2 का गुणा करेंगे तो 20 इस तरह से 13 में 2 का गुणा करेंगे तेरा दूनी 26 तेरा पंजे 65 चौद्धा पंजे 70 ठीक है ये दोनों गोलों का अगर हम गुणा करते हैं तो इस चो खाने में जो संख्या आएगी ठीक है इन दोनों गोल तीन में करेंगे तो 65 आएगा तेरा पंजी 65 इसी तरह 70 कब आएगा देखो चौदा का गुणा अगर हम 5 से करते हैं तो कितना आजाएगा 70 आजाएगा तो आप लिए सकते हो 14 का गुणा अगर हम 5 में करेंगे तो कितना आएगा 70 खाने में लिखी संख्या 65 को देखो इसके दोनों और के कौन से गोले हैं तो दोनों और कौन से गोले हैं देखो 65 के 5 है और 13 है तो हमने यहाँ पे लिख दिया 5 और 13 ठीक है क्या तुम देख सकते हो यह नियम केसे काम करता है नीचे दिये गए सटकोन को भनने के लिए इस नियम का उप्योग करो अब हम इन दोनों को गुणा करेंगे गोलो गोलो को कोफी चोखाने में इस कांसर भरेंगे तो 9 में 11 का गुणा करेंगे तो कितना आएगा बच्चों? 99, है ना? 11 नाम 99 अब देखो इदर अब इदर दिया है यह फट हुआ है यह 108 बच्चों ठीक है यह फट उखा हुआ है यह 108 ठीक है अब हम यहाँ पर कितनी संख्य लिखें अब हम क्या करेंगे बच्चों? एक बार दियान रखना गोले और गोले का तो गुणा होगा और गोला और चोकोर्न का हम भाग करेंगे ठीक है तो इधर वाली संक्या आ जाएगी जैसे ये गोला है और ये चोकोर है तो इसका हम भाग करते हैं नो में एकसो आठ से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा बारा आजाएगा आप भाग देखे देख सकते हैं तो यहां हम लिख देंगे बारा तो बारा नम्म में 108 एसा भी आ गया ठीक है अब इदा देखो 12 का गुणा 7 में करो तो 12 सत्य 84 आ गया अब 17 का गुणा 7 में करेंगे अब इसी तरह से 17 का गुणा 6 में करेंगे तो 17 सत्य 119 17 का गुणा हम 6 में करेंगे, तो इदर क्या हो जाएगा बच्चो, 17 का गुणा छे में करें तो 17 के 102 पुर 11 का गुणा हम 6 में करेंगे तो किटना जाए 11 चींग 16 탄, त्वी यह खाना हमारा भर गया, आप इसी तरह से हम यह देखते हैं, देखो छोको riskig dya आठ का भाग हम सकते हैं तो करते हैं करके देखो आप को भिश्वास नहीं हो तो इदर को एक सुचार भागित आठ तो आठ एक हम आठ आठ डूनी सोल जादा हो रहे हैं दस में से आठ गए तो दो बचे ओज चार चोविस एक टे आठ डौटे शुरा त्यानटे चोविस ठीक है तीनडे चोविस इधर कितने आजाएंगे बच्चों 13 तो इधर हम भल देंगे 13 तो 13,8, 104 यह आ गया अब 8 का गुणा हम 8 में कर देंगे इधर 8,8,64 ठीके अब देखो इसमें गोला दिया है ना इसमें चोको दिया है ना अब इदर देखते हैं यह दिया है चोकाना और यह दिया है गोला याने कि इनका भी हम भाग करते हैं तो तेरा का भाग हम 78 में करेंगे तो तेरा चींग 78 होता है इदर हम 6 लिख देंगे ठीक है अब 6 का गुणा 4 में कर दो गोले गोले का गुणा करेंगे चेटे एचचोग 24 अगया अब चार का भाग हम 6 में देंगे 64 में तो 4 का भाग चोषट में दो देखि इधर में देखि बताती हूँ 4 का भाग हम देंगे 64 से तो 4 एकम 4, 4 दुनी 8 ज़ादा हो जाएगा तो 6 में चार गए तो 2 बचे इदर अगे 24 ठीक है तो इधार कितना जाएगा 220 कितना आगा बच्चो tut 16 अंसर आगा है याने कि हमने अगर 64 में 4 से भाग दिया तो कितना आगा है 16 अंसर आगा है अब 16 अठ्ठ्ठ्ठ 16 का 8 में गुणा करो 16 अठ्ठ्ठ्ठ्ब कितने होता है 18 देखो बरा गया हमारा जादूई सट कॉन ठीक है अब चली वच्चो अब हम आगे देखते हैं क्या दिया है संख्या ही संख्या ही संख्या ही तो यहां दिया है देखो 24 19 37 फिर इनका आगे पीछे कर दिया बस इसका और कुछ नहीं है तो इसको 37 कर दिया 24 29 बीच में लिख द दिये इसी तरह से 215,ının 126,000 वaremos 2.2,000 इसको 11E ή पीछे कर दिया क्या एक बरा आबर है तो बिल्कुल बरा उसे जो संख्या ही इदर है जो संख्या ही इदर है बस quoi ृजह क्या है आगे पीछे कर कर दी है ठीक है खाली स्तान को इसी तरह से भरो में खाली स्तान में बना थीक है तो जो संकेठ तो हम भाइना थीन ही पॉर ऺढई खी क्या को भी आना है और यो इंक भी आनी Istतर भीठें में रहिखने पर रहले पूर ऐसे क्या से विर से कहला है और सफुर भर क्या सबुछी क्या थेद ब्रहते में मतों लिए हम इधर बहर देते हैं इसा ही इसमें करना है अब देखें 48 गुण 13 यानि कि 13 का हम 48 में गुणा करते हैं ठीक है तो बच्चों इसका 13 का हम 48 में गुणा करते हैं तो आएगा 624 आंसर तो इसी तरह से अंसर हमारे क्या आएगा 624 इसी टिक है तो क्या ये बरावर है जाच करो ये ठीक है या नहीं तो लिख देंगे यह यह ठीक है परावर है इतना अब इसमें लिखना यह ठीक है